शुक्षमर्द विज्ञान चैनल में हमारे शुधी दर्सकों का मैं शुशील कुमार सर्मा हर्दिक शवगत करता हूँ जो लोग हमारे चैनल पे नए आए हैं वो तुरंट सब्सक्राइबर बने हमारे सब्सक्राइब करके बिल का आइकन में आल सेलेक्ट कर लें वीडियो लाइक करें शेयर करें क्योंकि इस चैनल को बढ़ाना ये आपकी जम्मेदारी है और आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ मैं क्या कहना चाहता हूँ कुछ ऐसे फैक्ट हैं जो कि आपके लिए बहुत ही लाबकारी होंगे जैसे कि रामचरित मानस के बालकार्ण में ही गुर के शमन्द में बताया गया है कि गुरू एक ऐसा व्यक्ति होता है गुरू पुर्थ भी हो सकता है इस्त्री भी हो सकती है गुरू ऐसी इस्तिति का नाम है जो आपको इस संसार सागर से पार करने में आपकी मदद करते है अब संसार सागर में आप फसे हुए है तो संसार सागर से पार होने का ताक पर सिर्फ यह नहीं है कि आप मर जाए और मरने के बाद में संसार से पार हो जाए और आपको आस्वर्गी की प्राप्ति हो जाए ऐसा भी नहीं है जो गुरु अपने सिस्यों की सांसारिक कामनाओं की पूर्ति नहीं कर सकते सांसारिक रूप से जिनको सक्षम नहीं बना सकते उनके कश्टों का हरण नहीं कर सकते उनको गुरु कहे नालने का कोई अधिकार ही नहीं बनता ऐसे लोग गुरु तो कहे जाने की योग ही नहीं है और वो केवल और केवल समाज को प्रदूसित करने का काम नहीं करते हैं कहा ये गया है कि इतनी महांता बताई गई है कि स्री गुरु पदनक मन गन ज्योती सुमिरत दिव्वेदरिष्ट ही होती ये कि जिनके इसमर्ण मात्र से ही मन में दिव्विक प्रकास का आउतरन होता है ऐसे गुरु होते हैं गुरु का आर्थ अंधकार है प्रु कार का जो अर्थ है हटाना यानि कि जो अंधकार को हटाता है वह गुरु होता है अब वो किस अंधकार को हटाता है आपके जीवन में फैले हुए अंधकार को हटाना क्वों नगार किसी भी प्रकार का हो सकता है कोई पार्यव गयरग समस्या हो सकती है कोई राजनीतिक समस्या हो सकती है को यह सिद्धिनय प्राप्त ना होने की कि भी समस्या हो सकती है कि सारी जीक समस्या हो सकती है आधि दैविक आधि भौतिक समस्या हो सकती है कि किसी भी प्रकार की समस्या हो सकती है उसको निप्टाने में गुरु का विशेश योगदान होता है गुरु का विशेश महत्व होता है और गुरू, इसलिए वो आल लाउंडर कहा जाता है या आपके जीवन की कोई भी समस्या हो जो आप दूसरों से नहीं कह सकते कहा जाता है कि ना तो कहा जाए और ना ही सहा जाए यानि कि सहन भी नहीं हो रहा है और किसी से कह भी नहीं सकते ऐसी भी समस्याएं लोगों में होती हैं कि लोग आत्मास्या सक कर लेते हैं तो आत्मास्या करना तो ऐसे भी अपराद है कानून की दृष्टी से भी और आत्मात्या करना ध्यात्मिक दिरिश्टी से भी अपराद है क्योंकि आत्मात्या करना यानि कि जो भगवान ने आपको जीवन दिया है वह जीवन आपको सभलता के साथ जीना चाहिए आप जीवन से भाग करके इस पर्मपिता के दिये हुए सरीर को निगलेक्ट कर रहे हैं और सरीर को निश्ट कर रहे हैं यानि कि आप बहुत बड़ा प्राद कर रहे हैं एक और बात अगवान स्री कुष्ण कहते हैं कि यानि कि जो धर्म को छोड़ते हैं वह उनके लिए भैयाव है और धर्म को छोड़ना ही मृत्यू मान लिजिया धर्म को छोड़ना मृत्यू है तो वो भी महापाक की स्रिर्णी में आता है सनातन धर्म को छोड़ना महापाक की स्रिर्णी में आता है जिससे की शुरुस बेप्टिका हजारों जन्मों के बाद भी उधार्म नहीं होता जो रासिलाक्योनिया है उसे में भटकता रहता है क्योंकि उसने अपमान किया है सनातन का और अपने सरीर का और जो लोग हाथ में आये हुए मोके को यानि कि आपके जीवन में अगर कोई टर्निंग पॉइंट आने वाला है किसी साधना के फलस्वरूप, किसी क्रिया के फलस्वरूप और किसी दियापार के फलस्वरूप या किसी प्रकार से जो आपके जीवन में आने वाला है श्वभाग्यों उसको रोकना तो ये ये भी एक प्रकार से मैं समझूंगा कि ये भी पाप की ही स्रिवनी में आता है क्योंकि समाज हमेशा उनकी पूजा करता रहा है जो मर चुके हैं जिनकी कहानिया रह गई है जिनकी कहानिया रह गई हैं जो मर चुके हैं उनकी पूजा करने से कोई लाब नहीं है क्योंकि ना तो वो आप से मिल सकते हैं ना आपको गाइड कर सकते हैं ना आपके पेश्चिकों हर सकते हैं और जीवन में यदि गुरु मिल जाएं गुरु का अर्थ मात्र गुरु ही सब्द नहीं है बलकि एक व्यापक अर्थ लिए गुरु इस जीवन में भी नईया पार लगाता है और मृत्य के उपरांत भी नईया को पार लगाता है इसलिए गुरु का महत्व इह लोग और पर लोग दोनों जगहों पर होता है मैं समझता हूँ कि गुरु तक तो अपने आपने इतना स्रेश्ट और महान है क्योंकि संसार में जिस दिन से गुरु खतम हो जाएगा उस दिन संसार फिर ये जंगली बन जाएगा और मैं समझता हूँ कि फिर संसार रहने लाइक नहीं रह जाएगा कोई भी काम बेक्ति करता है तो पहले उसे किसी बेक्ति से सीखना पड़ता है कोई भी काम अपने आप से किसी को कुछ नहीं आप जब तक आपने किसी को करते नहीं देखा होगा जब तक वह आपको बसाएगा नहीं या आप उस्तक से ग्यान लें है ना आप आवाज से ग्यान लें वीडियो से ग्यान लें यह जैसे भी ग्यान लें माली जी कि आपको केक बनाना है ठीक है ना केक कैसे बनता है तो आपको पता होना चाहिए कि सामगरी क्या क्या पड़ती है पता होना चाहिए कि कितने तापमान में बनता है सामगरी को किस मातरा में मिलाया जाता है कितनी देर उसको गरम रखा जाता है यह सारी चीजें जब आप जानेंगे तब आप एक अच्छा केक बना करके त्यार करें यह जीवन इतना अमूल है कि इसके बारे में जितनी रिसरच करो थोड़ी है और मैं यह चाहता हूँ कि कोई भी जीवन आदे में समाप्त न होए कोई भी आत्मत्या न करे कोई भी न करे और किसे के जीवन की खुसियां गायब न हो मेरी यह हार्दिक्ष कामना रहती है कि बिक्तिको जीवन में वो सारे सुप्राफ्त हो जिसकी उसे अतियावसिक्ता है एक आवसिक्ता होती है एक आवसिक आवसिक्ता होती है जो आवसिक आवसिक्ता हैं उनकी भी पूर्ती होती रहे मेरी सुपकान नाय अपने दर्सुकों के साथ हमेशा है और रहेंगे जै शिवशंकर जै बोलेनात हर हर महादिव